आज मैं आपको कुत्तों से संबंधित 10 शुभ संकेत बताऊंगी जो आपको जानना बेहद ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Sammy Golden Star में। दोस्तों, अगर आप इन 10 संकेतों को जान जाते हो तो आपके जीवन में आने वाला कष्ट अच्छा है या बुरा, जो भी संकेत है आपको पहले से ही पता चल जाएगा। मेरा मत कहने का मतलब है कि नेगेटिव एनर्जी को कैसे पॉजिटिव में बदल सकते हो आप और सतर्क हो सकते हो। तो दोस्तों, आज ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखें और साथ ही साथ अपने चैनल पर नए हो तो जल्दी से मेरे YouTube channel Sammy Golden Star को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और आप इस तरह की नॉलेज से अपडेट रहोगे। तो इसमें पहला संकेत जो कुत्तों के बारे में, कुत्तों को भोजन करवाना। अगर आप लोग कुत्तों को भोजन करवाते हो तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ संकेत होता है। इसका मतलब है कि आपके ऊपर जो भी संकट है वो अब नहीं आएगा। आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी का संचार होगा। पॉजिटिव एनर्जी का मतलब आपके ऊपर कोई कष्ट आने वाला है तो वो आपके ऊपर नहीं आएगा, टल जाएगा। अगर आप कुत्तों को भोजन करवाते हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसलिए आपको कुत्तों को भोजन करवाए, इससे आपके ऊपर किसी प्रकार का कोई भी संकट नहीं आएगा और आपके जीवन में खुशहाली बनी रहेगी। तो दूसरा शुभ, दूसरा अगला संकेत, यात्रा के समय कुत्तों का भौंकना। अगर आप कहीं जा रहे हो और कुत्ते ज़ोर ज़ोर से भौंक रहे हो तो ये आपके लिए शुभ संकेत है। ये शुभ संकेत इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अगर कोई कुत्ता आप पर भौंक रहा है तो वो आपको आगाह करता है आने वाले उस कष्ट को। आप इस यात्रा पे जाओगे तो आपके आगे संकट आ सकता है, इसलिए हो सके तो कुछ देर के लिए यात्रा को टाल दे या फिर वहीं रुक जाए। अगर जाना बहुत ज़रूरी है तो थोड़ी देर के लिए आराम से वहाँ रुक जाइए, थोड़ा सा रुक कर पानी पीजिए और थोड़ी देर इंतज़ार करके वहाँ से जाना चाहिए ताकि आपके ऊपर आने वाली दुर्घटना टल जाए और आपका जीवन खुशहाल रहे। तीसरा संकेत, कुत्तों को आपको देखकर पूंछ हिलाना। दोस्तों, कुत्तों का पूंछ हिलाना तो आप सभी को पता है। जब आप, जब आपका कुत्ता आपसे प्रेम करता है यानी कि आपको पसंद करता है तो कुत्ता पूंछ हिलाता है। इसमें वो आपको देखकर पूंछ हिलाए तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत होता है।
कुत्तों का पूंछ हिलाना बहुत ही अच्छा और शुभ माना जाता है, इसलिए मैं कहती हूँ दोस्तों, हमेशा कुत्तों को भोजन खिलाना चाहिए। अगर आप कुत्तों को कुछ न कुछ खिलाते रहोगे तो वो हमेशा आपको देखकर पूंछ हिलाएंगे और हमेशा आपके ऊपर पॉजिटिव एनर्जी बनी रहेगी। चौथा संकेत, कुत्तों को खुजली करते हुए देखना। अगर आप लोग कुत्तों को खुजली करते हुए देखते हो तो आप समझते हो कि ये तो गंदगी के कारण खुजली कर रहे हैं, कुत्ते नहाते कम हैं इस कारण खुजली कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों, ये आपके लिए शुभ संकेत हो सकता है। अगर आप लोग सुबह सुबह कुत्तों को खुजली करते हुए देखते हो तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। कुत्ते को खुजली करते समय देखना धन की प्राप्ति का संकेत देता है, तो ये आप लोगों के लिए अच्छा संकेत माना जा सकता है। पांचवा संकेत, कुत्तों को रोटी देना। दोस्तों, कुत्तों को रोटी देने का मतलब है अपने शत्रुओं को हराना। अगर आप अपने शत्रुओं का सर्वनाश करना चाहते हो, अगर कुत्तों, इसलिए कुत्तों को रोटी खिलाए। अगर आप कुत्तों को रोटी खिलाते हो तो आपके शत्रु जो आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करता है वो आप पर हावी नहीं होगा, इससे आपके शत्रु का नाश होगा। इसलिए दोस्तों, आप सब कुत्तों को रोटी ज़रूर खिलाना। अगर आपका शत्रु आप पर भारी है, उसका प्रभाव आप पर पड़ रहा है, तो आप दोस्तों कुत्तों को रोटी ज़रूर खिलाएं ताकि आपको शत्रु का प्रभाव आप पर से कम हो जाए या ख़त्म हो जाए। अतः रोटी खिलाना आप सबके लिए, दोस्तों के लिए बहुत ही शुभ संकेत है। छठा संकेत, कुत्ते के मुंह में हड्डी दिखना। दोस्तों, अगर कोई कुत्ता हड्डी चबाते हुए दिख जाए तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर कोई कुत्ता घर में हड्डी गिरा दे और ये सब घर में छोड़ के चला जाए तो यह अशुभ माना जाता है। परंतु अगर आप उसके मुंह में उसे चबाते हुए देखते हो तो ये आपके लिए बेहद शुभ संकेत माना जाता है। आज आप किसी भी यात्रा पे जा रहे हो और रास्ते में किसी कुत्ते को गली में, कोने में कहीं भी हड्डी चबाते हुए देख लेते हो तो इसका मतलब है कि आपका काम बन जाएगा। आप जिस कार्य के लिए जा रहे हो उसमें आपको सफलता मिलेगी। इसलिए कुत्तों के मुंह में हड्डी दिखना एक शुभ संकेत माना गया है। सातवां संकेत, कुत्तों को पानी पीते देखना।
दोस्तों, अगर आप लोग कुत्तों को पानी पिला, पीता हुआ देखते हो तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ होगा। अगर आप किसी कुत्ते को गंदा पानी पीते हुए और या फिर दूषित पानी पीते हुए देखते हो तो यह आपके लिए अशुभ माना जाएगा। इसलिए दोस्तों, आपको हमेशा कुत्तों को पानी ज़रूर पिलाना चाहिए। अगर आप प्रतिदिन ऐसा करते हो तो आपके साथ हमेशा कुछ न कुछ अच्छा होता रहेगा। अगर आप कुत्ते को गंदा पानी पीते हुए, जैसे नाली, गंदगी या इत्यादि से गंदा और दूषित पानी पीते हुए देखते हो तो दोस्तों इसका मतलब है कि आपके साथ कुछ गलत हो सकता है या कोई दुर्घटना भी हो सकती है या आपकी आर्थिक स्थिति भी खराब हो सकती है। इसलिए कुत्तों को गंदा पानी पीते हुए देखना अशुभ माना गया है। और वहीं अगर कुत्ता साफ पानी पीते हुए दिखता है तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। आठवां संकेत, कुत्तों का रोना। दोस्तों, हम सबको पता है कि कुत्तों का रोना शुभ नहीं माना जाता। कुत्तों का रोना तो बहुत ही अशुभ माना गया है। माना तो ये भी जाता है कि जिस घर के पास कुत्ता रोता है या जिस घर के आसपास भी हो तो उस घर में बड़ा नुकसान या फिर कुछ मृत्यु का भी आशंका बनी रहती है। इसलिए हम सब कुत्तों को रोते हुए सुनना शुभ नहीं मानते। लेकिन दोस्तों, एक बात बताऊं आपको, कुत्तों को हर बार रोना अशुभ नहीं होता। कई बार कुत्ता भूख के कारण भी रोता है। इसका मतलब नहीं कि भूख से रोना भी अशुभ होता है। अगर कोई कुत्ता आपके घर के सामने या आसपास रोता हुआ मिले और वो भूख से व्याकुल है तो आप उसको जाकर खाना दीजिए, ताकि जो नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश कर रही हो वो सकारात्मक ऊर्जा में बदल जाए। आपके घर में सुख और समृद्धि में वृद्धि कर सकते हैं ये। इसलिए आपको उसको रोने, रोते समय कुछ खाने के लिए ज़रूर दे दें। नौवां, कुत्ते का घर में बच्चा देना। ये भी एक शुभ संकेत माना गया है कि घर में कुत्ते का बच्चों का जन्म लेना। अगर इसे भी शुभ संकेत माना जाता है। आपके घर में या आसपास कोई कुत्ता जब बच्चा देता है तो घर से भगाए ना। इसका मतलब यह है कि उस जगह बहुत ही ज़्यादा सकारात्मक ऊर्जा है जो आपके लिए शुभ संकेत है। इसलिए अगर कोई कुत्ता आपके घर में बच्चा देता है तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। कुत्ता उसी जगह बच्चा देगा जहां पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता हो। पॉजिटिव एनर्जी से मेरा मतलब है आपके किसी प्रकार की लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, घर परिवार में प्यार बना रहेगा। इसलिए घर में पॉजिटिव एनर्जी का होना बहुत ही ज़रूरी होता है। ऐसे में अगर कुत्ता आपके घर में बच्चे को जन्म देता है तो वह यही दर्शाता है कि आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, अतः बच्चा देना शुभ माना जाता है। दसवां और लास्ट संकेत, कुत्तों का लड़ाई करते हुए दिखना। दोस्तों, अगर मैं आप सुबह सुबह के समय कुत्तों की लड़ाई देखते हो तो इसका मतलब यह होगा कि आपके घर परिवार में, आस पड़ोस में या फिर किसी रिश्तेदार में किसी प्रकार की लड़ाई देखने को मिल सकती है। तो अगर आप कुत्तों को लड़ते हुए देख लेते हो तो ये आपके लिए शुभ नहीं माना जाता, इससे बहुत ही अशुभ माना जाता है। तो दोस्तों, आप सतर्क हो सकते हो, घर परिवार में शांति बनाए रख सकते हो। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप इन दिन दस संकेतों में से कौन से संकेत से ज़्यादा संतुष्ट हो और कौन से संकेत से आप संतुष्ट नहीं हो वो भी मुझे ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर करना न भूलिए। दोस्तों, इसी तरह की अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।